हेलो फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल में स्वागत है आई होप आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स आज हम बने हुए पैंट प्लाजो पर साइट पर हमने इस पे जीपनी लगाई है यहां पर हम काज बटन करेंगे तो उसके लिए हमने आठ इंच यहां तक नीचे तक कट कर है और उसके बाद यह देखिए दो ही चौड़ी पट्टी लिए हैं दो से धाइंस तक फ्रेंड्स तो इस तरह से पट्टी को फोल्ड करते हुए इस परकार से किनारे पर हम एक पैर का बख्या का स्लाई लगाएंगे तो फ्रेंड्स जब तक हम स्लाई लगा रहे हैं प्लीज मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लें बैल आइकन को दबाएं ताकि मेरे वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहें तो देखिए यह एक पैर की स्लाई लगाने के बाद इस पटी को फोल्ड करते हुए किनारे पर स्लाई लगा लेंगे और स्फाई के साथ उपर जो डे जिल इंच का फोल्ड किया उसे फोल्ड करते वे फिर से किनारे पर स्लाई लगाएंगे इस पटी की फोल्ड पर हमारा एक इंच चौड़ा को काज की कट करके काज बनाएंगे देखिए ये काज पटी मारे त्यार होगी उसके बाद हमने साड़े तीनी चौड़ी पटी लेकर के लबी पटी लेकर इस तरह से माप लेंगे और उल्टी तरफ इस पटी को हम रखेंगे ये देखिए उपर से डेरिंज बढ़ाते हुए फोल्ड करके उल्टी तरफ ये पटी रखते हुए अंदर की तरफ इस लाई बाहर की तरफ आएगी हमारी इस परकार से हमने इस पटी को रखते हुए इस लाई लगाना है और देखी इसलाई हमारी बाहर की तरफ आगी है इसके बाद इसे फोल्ड करते हुए सामने की तरफ इस तरह से एक से डेड़ इंच हमारी ये फोल्ड पट्टी त्यार होगी इस पे हमने सिलाई लगानी है किनारे पर इस पे हम उपर की तरफ तो काज बटन कर देंगे निचे की जई पट्टी इस पे दो खोखाई भी लगा सकते हैं और काज बटन भी कर सकते हैं तो इस तरह से हमारी ये बटन पट्टी त्यार होगी है यह देखिए ऐसे ब्राबर से नापते हुए किनारे पर हम पकी सलाई लगाएंगे यह देखिए इस तरह से इसके बाद हम जो काज बट्टी उपर लगाई थी उस पर काज करते हुए देखिए इसके बाद हम यह बटन का इंशान लगा लेंगे तो यह बड़ा बटन मैंने उपर स्टिच करना है कि आप खुक भी लगा सकते हैं फ्रेंट्स और काज बटन पट्टी भी बना सकते हैं आपको जैसा ठीक लगिए इस तरह से हमारी काज पट्टी त्यार होगी है नीचे की साइड मैंने हुक लगा दिया है फ्रेंट्स तो देखिए आपको यह मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर करेंगे पिछे के साइड लास्टी के अवरेंट्स आगे बिल्कु स्टेट यह थैंक्स वर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में